एवरीवन, सबको मेरा नमस्कार। मैं स्वाति हूँ। आज मैं इस वीडियो पर विशारद उत्तरार्ध में पुरोहित नामक एक टिप्पणी हमें देखती है। ये शबरी गाइड में 409 का पेज नंबर पर है। ये ध्रुव स्वामिनी में ये एक टिप्पणी है और उसके बारे में हमें इस वीडियो पर देखती है। चलिए शुरू करें। श्री जयशंकर प्रसाद का सुप्रसिद्ध नाटक ध्रुव स्वामिनी नाटक से एक है Purohit. So Purohit is one of the character. ये ध्रुव स्वामिनी में एक मुख्य पात्र है। मुख्य पात्र का मतलब है इम्पोर्टेंट कैरेक्टर। और यद्यपि पुरोहित के पात्र इतना महत्वपूर्ण नहीं है, फिर भी राम को तथा ध्रुव स्वामिनी का विवाह के द्रुत पूर्व करके अनैतिक तथा अन्वय दोषित कर पुरोहित आदरणीय स्थान पाते हैं। Even though the Purohit is not a very important character in the marriage of Ramgupt और Dhruva Swamini, he played a really important role. ये सब के लिए पुरोहित एक महत्वपूर्ण कैरेक्टर बना। Now let's go to the next one. राज पुरोहित अपनी हुए बीज राजा के वृद्धि अपना मत निभरते के लिए साथ प्रकट करने में इस करान के पुरोहित आदरणीय स्थान पाता है। पुरोहित हैज इम्पोर्टेंट स्थान, उस पर एक राजा होती है, वह राज पुरोहित, राज पुरोहित का मतलब होता है राजा पुरोहित। सो इसके लिए ही हमें इसको राज पुरोहित हमें इसका वर्ड प्रयोग करती है। चले जाते हैं नेक्स्ट वन। यही नहीं अपने मन में जो भी ज्ञान सख्त बन निकलते हैं उसे बनी है डॉक्टर और अपने सामने प्रकट करने में पुरोहित का व्यवहार मन में मोह ठहरती है। शकराज की मृत्यु के बाद स्तवस्य करने में अपने लिए पुरोहित तैयार होता है। After the death of the अपनी सम्राटी, उसके बाद उसको पुरोहित स्तन्य स्थान करने के लिए उन्होंने तैयार हो गया। पाप और पुण्य को सही हिसाब सुनकर वह मन भरता है। He is ready for the things that is going to be happen by getting to know about the पाप और पुण्य।
विवाह के बारे में अपने विचार वह क्यों यों प्रकट करता है? स्त्री और पुरुष के पर विश्वासपूर्वक अधिकार की रक्षा और सहयोग की तथा विवाह कहा जाता है। उन्होंने विवाह करने के लिए अब तक नहीं तैयार होती है। उन्होंने एक प्रकट किया है कि स्त्री और पुरुष को परस्पर विश्वपूर्व कर, करने के लिए रक्षा होती है, वे ही विवाह होता है। ये ये शादी होती है, धर्म विवाह खेल है। ये हमारे धर्म में विवाह एक खेल होता है, एक प्ले होता है। और वह ध्रुव स्वामिनी से कहता है, रामगुप्त को ध्रुव स्वामिनी पर कोई अधिकार नहीं है। अब उन्होंने ध्रुव स्वामिनी के पास जाकर उन्होंने कहता है कि आपका रामगुप्त और ध्रुव स्वामिनी को कोई अधिकार नहीं होता है और नहीं होने की ज़रूरत होती ही नहीं है। इस प्रकार वह शास्ता में सहेरे के रूप में रामगुप्त और ध्रुव स्वामिनी का विवाह के खेल सिद्ध करने में सफल सिद्ध होता है। ऐसे ही रामगुप्त और ध्रुव स्वामिनी का नाटक हो जाता है। समाज के सामने एक आदर्श पुरोहित प्रस्तुत करने में वे समाज के प्रति प्रताप कर विबलता है। उन्होंने ये एक सोसाइटी के सामने देखते हैं कि बहुत बड़ा स्थान मिल गया और ये कहानी में उसको बहुत बहुत महत्वपूर्ण एक इम्पोर्टेंट स्थान मिल गया, क्योंकि उन्होंने ध्रुव स्वामिनी एंड रामगुप्त का बहुत बड़ा बड़ा स्थान को निकल गई है। So hope you guys understood this topic. We'll be giving such more interesting facts in our upcoming videos. Thank you. Bye bye. धन्यवाद।